नमस्कर दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों मैं आज बहुत अच्छी बाते बताऊँगा आप सभी को मैं आप सभी से प्रार्थना कर रहा हूँ और रिक्वेस्ट कर रहा हूँ इस कहानी को आप लोग ध्यान से सुनिये और गौर करिये इसमें बहुत से सारी अच्छी अच्छी बाते हैं जो कि आप सभी लोग को बहुत मजा आगा और बहुत अच्छा लगेगा और कुछ सिख भी मिलेगी तो हम ही स्टार्ट करते हैं दोस्तों पायल हजार रुपे में आती है पर पैरों में पहनी जाती है और बिंदी सिर्फ एक रुपे की आती है उसे माथे पर सजाई जाती है इसलिए कीमत माइने नहीं रखता है दोस्तों उसका कृत्य माइने रखता है एक किताब घर में पड़ी गीता और कुरान आपस में कभी नहीं लड़ते और जो उनके लिए लड़ते हैं वो कभी उन दोनों को नहीं पड़ते नमक की तरह कड़वा घ्यान देने वाला ही सच्चा मीत्र होता है मीठी बात करने वाले तो चापुलूस भी होते हैं इतिहास गवा है कि आज तक कभी नमक में कीड़े नहीं पड़े और मिठाई में तो अकसर कीरे पड़ जाते हैं अच्छे मार्ग पर कोई ब्यक्ति नहीं जाता पर बूरे मार्ग पर सभी जाते हैं इसलिए दारू बेचने वाला कहीं नहीं जाता पर दूद बेचने वाले को गली गली और कोने कोने घर घर जाना पड़ता है और दूध वाले से बार बार पूछा जाता है कि पानी तो नहीं डाला, पर दारू में खुद हाथों से पानी मिला करके पीते हैं, वाहरे दुनिया और दुनिया की रीत, जो भाग्य में है वो भाग कर आएगा, जो भाग्य में नहीं है वो आ करके भी भग जाएगा, जगी इतनी अच्छी होती तो हम इस दुनिया में रोते रोते हुए नहीं आते, मगर एक मीठा सत्य यह भी है कि अगर यह जिन्दगी बूरी होती तो जाते जाते लोगों को रुला कर नहीं जाते, वाहरे मानों का स्वभाव, लास को हाथ लगाता है तो नहाता है, पर बेज जीव को मार के खाता है, यह मंदिर मस्जिद भी क्या गजब की जगया है दोस्तों, जहां गरीब बाहर और अमीर अंदर भीख मांगता है, वीचित्र दुनिया का कठोर सत्य, बरात में दुल्हे सबसे पीछे और दुनिया आगे चलती है, मयत में जनाजा आगे और दुनि दिन मनाना, नई सदी से मिल रही है दर्द फरी सोगात, बेटा कहता है अपने बाप से कि तेरी क्या है यवकात, पानी आखों का मरा मरी शर्म और लाज, कहे बहु अब सास से घर में मेरा राज, भाई भी करता नहीं भाई पर विश्वास, बहन पराई हो गई और साली पत्थर के भगवान है पत्थर दिल इंसान, पत्थर के भगवान को लगते चपन भोग, मर जाते फुट पात पर भूखे प्यासे लोग, पहन मुखवटा धर्म का करते दिन भर पाप, भंडारा करते फिरे और घर में भूखा बाप, तो दोस्तों ये है हमारी दुनिया की दोस्तों अगर मेरी वीडियो आप सभी को पसंद आई हो, तो आप लोग आगे भी शेयर करिए ताकि और भी इंसानों को सुन करके कुछ नकुछ तो सीख मिली जाएगी, दोस्तों अगर मेरी वीडियो आप सभी को पसंद आई हो, तो इससे शेयर करना ना भूलिये, शेयर करने से क्या फायदा होगा ताकि और भी कोई देखेगा तो उसे कुछ न कुछ तो सीख मिलेगी और मेरी वीडियो को लाइक कर देना कमेंट कर देना कमेंट में अपना सुझाओ जरूर दें कि आप सभी को कैसा लगा और प्लीज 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 मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना